हेलो फ्रेंड्स, तो ये जो आज की जो वीडियो है हमारी बेसिकली उन लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है या उन स्टूडेंट्स के लिए इम्पोर्टेंट है जो बेसिकली इस साल जीपैट का एग्जाम देने वाले हैं। दो तीन दिनों में अभी हमारा जीपैट का एग्जाम हो जाएगा एंड जो बच्चे जीपैट का एग्जाम क्वालिफाई करेंगे वो फर्दर नाइपर का एग्जाम दे सकते हैं। वो फर्दर किसका एग्जाम दे सकते हैं? नाइपर का एग्जाम दे सकते हैं। बट पहली बार ऐसा हुआ है कि अभी तक हमारा जीपैट का एग्जाम हुआ नहीं है और नाइपर का एग्जाम आ गया, नोटिफिकेशन आ गई हमारी नाइपर के एग्जाम की। ये पहली बार हुआ है। और इस साल जो ये नाइपर का एग्जाम है ये कौन कंडक्ट करने वाला है? NIPER Hyderabad कंडक्ट करने वाला है। इन्होंने डेट्स दे दी हैं, किस डेट को एग्जाम होगा, किस डेट को रिजल्ट आएगा, किस डेट को काउंसलिंग होगी, किस डेट से सेशन स्टार्ट होगा। तो बेसिकली एक क्लियर कट इंडिकेशंस है कि इस बार जो नाइपर का जो बैच स्टार्ट होने वाला है वो ऑन टाइम स्टार्ट होगा, अगस्त से स्टार्ट होगा, डिलेड नहीं होगा। लास्ट टू इयर्स से जो कोविड की वजह से सिचुएशन चल रही थी वो लोग इस सिचुएशन को खत्म करते हुए इस साल ऑन टाइम अपना सारा बैच स्टार्ट करना चाहते हैं। कंडक्ट कौन कर रहा है? हैदराबाद। लास्ट ईयर भी हैदराबाद ने किया था, इस साल भी कौन कंडक्ट कर रहा है? हैदराबाद। तो जो इंपॉर्टेंट डेट्स हैं हमारी, इंपॉर्टेंट डेट्स कौन कौन सी है अगर हम देखेंगे, इन्होंने अपने नाइपर की वेबसाइट पे सब कुछ डाल दिया है, किस डेट से जो हमारी काउंसलिंग या फिर जो हमारी डेट्स आ रही हैं, डेट किस डेट को स्टार्ट हो जाएगा? चार तारीख को। फोर्थ अप्रैल से फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो जाएगी, थर्ड मई से फॉर्म फिलिंग बंद हो जाएगी। तो काइंड ऑफ ये है कि आपका जीपैट का एग्जाम का जो रिजल्ट है तो वो थर्ड मई से पहले आना चाहिए, क्योंकि सिर्फ जो बच्चे जीपैट क्वालिफाई करेंगे वही नाइपर का एग्जाम दे सकते हैं, उसके अलावा नहीं दे सकते। एडमिट कार्ड 16 मई को, डेट बारह बारह जून को और रिजल्ट 21 जून को। जो काउंसलिंग है वो 11 जुलाई से 13 जुलाई तक। सीट अलॉटमेंट सीट अलॉटमेंट 14 जुलाई से 18 जुलाई तक और जो भी फीस वगैरह भरनी है वो 21 जुलाई से 25 जुलाई के बीच में। ये सारे आपको नाइपर की वेबसाइट पे मिल जाएगा, नाइपर की वेबसाइट पे मिल जाएगा, NIPER Hyderabad की वेबसाइट पे आपको ये ब्रोशर मिल जाएगा मास्टर्स का, ठीक है। कौन कौन सी डेट को क्या क्या हो रहा है, चौदह चार अप्रैल से हमारा बेसिकली सीट हमारा जो नोटिफिकेशन की अकॉर्डिंगली जो हमारी ऑनलाइन एप्लीकेशन भरनी स्टार्ट हो जाएगी चार अप्रैल से। तीन मई को सब कुछ बंद हो जाएगा, सोलह मई को हॉल टिकट आ जाएंगे, बारह जून को रिजल्ट हो जाएगा, इक्कीस बारह जून को पेपर हो जाएगा, इक्कीस जून को रिजल्ट आ जाएगा। ग्यारह जुलाई से तेरह जुलाई के बीच में जो भी आपको अपनी प्रेफरेंसेस देनी है वो आ जाएंगी। चौदह जुलाई से अठारह जुलाई तक उस प्रेफरेंसेस के बेसिस पे आपको सीट अलॉट हो जाएंगी और 21 जुलाई से 25 जुलाई के बीच में आपको अगर आप अपनी सीट जो मिली है, आपने जो प्रेफरेंस भरी है, आप अपनी फीस भर के अपनी सीट फिक्स कर सकते हो।
तो ये बेसिकली मोटा मोटा उन्होंने डेट्स के बारे में दे दिया है सारी INFORMATION. बट इसके अलावा आप अगर इसमें देखोगे कि फीस कितनी है एडमिशन की, सॉरी, इसका जो आपने भरना है, फॉर्म भरना है, उसकी फीस कितनी है, इस ब्रोशर के अंदर आपको कितनी सीट्स हैं, हर NIPER में कितनी सीट्स हैं वो आपको पता लग जाएगा। इसमें आप देखोगे, नीचे जाओगे, इसमें इसमें इस बार इन्होंने एक इंटरेस्टिंग चीज़ करी है। इंटरेस्टिंग चीज़ क्या करी है मैं आपको बताऊंगा इसी वीडियो के अंदर। पहले हम रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस में जो फीस लगनी है, फीस कितनी लगनी है वो हम आपको बता देते हैं इसके अंदर। देखिए ये फीस है आपकी। अगर आप फीस देखोगे, देखो NIPER में बेसिकली दो चीज़ हैं, एक आपकी एम फार्म है और एक एम बी ए है। तो यहाँ पे इन्होंने तीन ऑप्शन दिए हैं कि अगर आप सिर्फ एम फार्म कर रहे हो, एम फार्म एम एस कर रहे हो, तो जनरल की तीन हज़ार, एस सी एस टी की पाँच पंद्रह सौ। अगर आप सिर्फ एम बी ए कर रहे हो तो आपकी जनरल की तीन हज़ार, एस सी एस टी की पंद्रह सौ। और दोनों कंबाइंड करते हो, कंबाइंड का मतलब क्या है, एम बी ए प्लस जो आपकी एम एस और एम फार्म है तो उसकी कंबाइंड की फीस है चार हज़ार रुपये और जनरल के लिए और एस सी एस टी के लिए बेसिकली कितनी है, दो हज़ार। तो ये बेसिकली फीस स्ट्रक्चर है। जब आप फीस एडमिशन सॉरी इसके रजिस्ट्रेशन के लिए फीस भरोगे, ट्राई करना कि आप बोथ ऑप्शंस चूज करो। फीस जब फिल करो तो बोथ के लिए करो, ठीक है, बोथ के लिए ज़्यादा अच्छा रहता है, ठीक है। सेग्रीगेटेड करोगे तो कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। अगर पर आपका इंटरेस्ट ही किसी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट में है तो आप उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए भी जा सकते हो। बट मेरी एडवाइस स्टूडेंट्स को ये रहती है कि आप दोनों की फीस भर दो, थाउजेंड रुपीज़ है, आप कर सकते हो अफोर्ड, आप भर सकते हो, ठीक है। बट इस साल देखो, एक तो हमारा हो गया M S M B A basically master का कोर्स हो गया बेसिकली। एक NIPER किसका पेपर लेता है अलग से, पीएचडी का। आफ्टर मास्टर अगर किसी को पीएचडी करनी है NIPER से तो उसका अलग से पेपर निकलता है। बट इस बार इसमें उन्होंने एक इंटीग्रेटेड पीएचडी का भी स्टार्ट कर दिया है, इंटीग्रेटेड पीएचडी। अगर आप इंटीग्रेटेड पीएचडी का बात करोगे, अगर मैं आपको इंटीग्रेटेड पीएचडी का ब्रोशर दिखाऊंगा, ये देखिए इंटीग्रेटेड पीएचडी में इन्होंने हर एक एमबीए जो हमारा NIPER है उसके अंदर पर्टिकुलर सीट्स कर दी हैं, जो डेट्स हैं, INFORMATION है, वो सारी की सारी सेम है कि चार अप्रैल से स्टार्ट होगा, तीन मई तक चलेगा, बारह सोलह मई को ये आएगा, बारह जून को पेपर होगा, इक्कीस जून को रिजल्ट आएगा। बट इसमें एक चीज और है, अगर मैं आपको दिखाऊं इसमें बेसिकली फंडा क्या है, इसके ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो हम लोग बना के अपलोड कर देंगे एक दो दिनों में, ठीक है। बट इसमें मैं आपको एक चीज दिखा देता हूं कि इसमें है क्या। बेसिकली ये सिक्स इयर्स प्रोग्राम है, सिक्स ईयर प्रोग्राम है, टू ईयर मास्टर्स और four year PhD. That means ये है कि अगर आप इस प्रोग्राम के अंदर इनरोल होते हो तो आपको अलग से बाद में पीएचडी का पेपर नहीं देना पड़ेगा। कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस हैं इनकी, कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है ड्यूरिंग मास्टर आपके साथ क्या हो सकता है, ठीक है। तो वो टर्म्स एंड कंडीशंस की हम आपको जो डिटेल वीडियो बनाएंगे उसके अंदर दे सकते हैं। बट आपके लिए ये चीज़ है एक, आप ये चीज़ ध्यान रख सकते हो कि आप ये भी अलग से कर सकते हो। इसकी जो पेपर सेम है, पेपर सेम है, जो आपका मास्टर्स का पेपर है वही मास्टर इसका पेपर है। प्लस ये है कि आपकी जब काउंसलिंग होगी उस टाइम आपसे पूछा जाएगा क्या आपने इंटीग्रेटेड पीएचडी कोर्स में जाना है नहीं जाना, यही डिफरेंस है। और जो इसकी काउंसलिंग है, इसकी काउंसलिंग है, जो इंटीग्रेटेड पीएचडी की काउंसलिंग है वो आपकी मास्टर की काउंसलिंग से पहले होगी। अगर इसके फीस स्ट्रक्चर की बात करें, अगर हम इसके फीस स्ट्रक्चर की बात करें, ये इसका फीस स्ट्रक्चर है फॉर्म फिलिंग का, इसका तीन हजार रुपये, पंद्रह सौ रुपये। सेम जो आपकी उसकी फीस थी वही फीस इसकी है, ठीक है। बस काउंसलिंग के टाइम से आपसे पूछ लिया जाएगा कि आपको क्या करना है, आपको सिंपल मास्टर्स कोर्स के लिए जाना है या आपको मास्टर्स प्लस पीएचडी के कोर्स के लिए जाना है। डिटेल वीडियो हम इसके बारे में बना के अपलोड कर देंगे। तो मेन तो अभी ये है कि आपका चार अप्रैल से चार अप्रैल 2022 से आपकी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है। आप अपना जीपैट का एग्जाम दे के ये अपना फॉर्म फिल कर सकते हो। तीन मई को इसकी डेट लास्ट डेट है फॉर्म फिलिंग की। सोलह मई को आपकी एडमिट कार्ड आ जाएगा और बारह जून का आपका पेपर हो जाएगा। यहाँ पे मेनली आपका काम खत्म हो जाएगा, रिजल्ट आएगा आएगा उसके बाद काउंसलिंग स्टार्ट होगी, ठीक है। और मेन कंडक्ट कौन कर रहा है ये आपने ध्यान रखना है, हैदराबाद, क्योंकि जब आप नाइपर के लिए तैयारी करोगे तो डिपेंड करता है कि कौन आपका नाइपर का एग्जाम कंडक्ट कर रहा है, हैदराबाद कर रहा है, मोहाली कर रहा है, अहमदाबाद कर रहा है, क्योंकि पेपर में कुछ क्वेश्चन उनके बेसिस पे भी आ जाते हैं कि उनका हैदराबाद में काम क्या चल रहा है, क्या रिसर्च ओरिएंटेड क्या काम चल रहा है। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है आपके लिए।
ठीक है, इसके अलावा फर्दर आपको कोई भी क्वेश्चन है, आपको डाउट है, ठीक है, फिलहाल तो आप, हम ये कहेंगे कि आप अपने जी पैट की तैयारी कीजिए, जी पैट का एग्जाम दे दीजिए। उसके बाद आपको कोई डाउट आता है, कुछ और आता है, तो आप हमारे नंबर पे, नंबर मैं यहाँ पे लिख भी रहा हूँ, nine double seven nine seven three seven three six eight, इस नंबर पे आप कॉल करके व्हाट्सएप करके पूछ सकते हो। ठीक है, दो तीन कोर्सेज हैं, आप मास्टर्स के लिए जा सकते हो, आप एमबीए के लिए जा सकते हो, आप मास्टर्स एंड पीएचडी के लिए भी जा सकते हो। मास्टर्स प्लस पीएचडी आपका सिक्स ईयर का प्रोग्राम है, एमबीए और दो साल का है, मास्टर आपका दो साल का है। स्टिल फर्दर कोई आपको डाउट है तो आप इस नंबर पे फ़ोन करके कांटेक्ट करके पूछ सकते हो। कैरियर रिलेटेड आपको कुछ पूछना है, एडवाइस चाहिए तो आप इस नंबर पे फ़ोन करके पूछ सकते हो। डिटेल वीडियो कितनी सीट्स हैं, ब्रोशर के अंदर सब कुछ दिया हुआ है, NIPER Hyderabad की साइट पे आपको मिल जाएगा सब कुछ। फिर भी कोई डाउट आता है, कुछ और आता है तो आप अपने जीपैट के एग्जाम के बाद हमसे फ़ोन करके कुछ करके आप पूछ सकते हो, आपकी टोटली हेल्प की जाएगी। Thank you everyone.